दुनिया की वह गंदी आउरत कहां गई मेरे प्यारी में अन्धी आउरत कहां गई हो हो दुनिया की वह गंदी आउरत कहां गई मेरे प्यारी में अन्धी आउरत कहां गई नमस्कार प्राम हम अजय साहनी स्टार आप सभी से आज एक ऐसी आउरत का पता पूछ रहा हूं जो मेरे जीवन में बहुत महत्व रखती है और यदा कदा आप सब के जीवन में उसका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है उस अउरत को यदि आप पहचान जाएं उस अउरत को यदि आप जान जाएं तो कृपया आप अपने तरफ से मेरा मारदर्सन करिएगा मेरा होस्ला आप जाई कर सकते हैं अरे दुनिया की वह गंधी आवरत कहां गई मेरे प्यार में अंधी आवरत कहां गई उस अरत को परभाशित करते हुए उसके लक्षन बता रहा हूं मैं कि वो कौन थी क्या करती थी आप सब भी याद कीजिएगा लड़ जाती थी अमराज से जो खुद रह कर भी बदहाली में हमको पाली थी नाज से जो लड़ जाती थी अमराज से जो खुद रह कर भी बदहाली में हमको पाली थी नाज से जो कही धूप मुझे ना लग जाए आचल से वह ढख लेती थी मिर नन्हे पाउं न ठक जाए पैदल नहीं चलने देती थी मैं उस दिन भी ऐसा ही था अपने ही मन की करता था उसकी गोदी थी सिंहाजन मैं नीचे नहीं उतरता था उसकी छाती का दो धिना मीठा था यर नहीं फिका था मेरी खाती हर बीमारी से लड़ने वाला टीका था वह मेरी खातीर लड़ती थी उसके होठों पर गारी थी मेरी सुरक्षा की खातीर जाने कितनों को मारी थी अरे वो हाँ हाँ वो पगली रण चंडी आरत कहां गई दुनिया की वह गंदी आरत कहां गई मेरे प्यारी में अंधी आरत कहां गई उस आरत के संबंध में जो लोगों की राय थी जो लोग उसे कहते थे वो आप सबको बताना चाहता हूँ लोग उसके बारे में क्या सोचते थे सब कहते थे वह इस धरती की सबसे करकशा नारी थी मैं आज तलक नहीं समझ सका फिर क्यूं वो मुझ से हारी थी जिस चीज की मैं जिद कर लेता वह अगले दिन ही मेरी थी मैं उससे लड़ने लगता था जो हो जाती कुछ देरी थी मुझे याद है मैं क्रोधित होकर उस पर कई बार प्रहार किया फिर भी उस जाहिल गवार ने जाने क्यूं मुझ से प्यार किया मुझे नजर न किसी की लग जाए हर नजर उतारा करती थी कोई टोना टोटका ना कर दे इस बात से कितना डरती थी मेरी तारीफ कोई कर दे तो उसको टोका करती थी मुझे हस कर भी कोई देखे तो उसको रोका करती थी अरे जाने वो पाखंडी आरत कहां गई दुनिया की वह गंदी आरत कहां गई मेरे प्यार में अंधियारत कहां गई हाँ हाँ दुनिया की वह गंदी आरत कहां गई मेरे प्यार में अंधियारत कहां गई आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अब तक ये जान लिया होगा कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ जी हाँ मैं उसी जन्मदाथिी मा की बात कर रहा हूँ जो आज आप सब के जीवन में या तो होंगी या तो नहीं होंगी लेकिन मैं उस छण को याद करना चाहता हूँ जब मां हम पर गुरूर करती थी इतराती थी नाज करती थी और हम उसके साथ क्या करते थे उसके बारे में क्या सोचते थे हम मैंसे बहुत लोग ऐसे होंगे उनकी ही उन मनोभावना को मैं व्यक्त करना चाहता हूँ उसने मुझे को था जनम दिया उसकी रहमत पर जिन्दा था वह मुझे पर गुरूर करती थी मैं क्यूं उस पर शर्मिंदा था उसने मुझे को था जनम दिया उसकी रहमत पर जिन्दा था वह मुझे पर गुरूर करती थी मैं उस पर क्यूं सर्मिंदा था उसका कुशूर यह था कि उसको आती नहीं थी अंगरे जी सबने उसको रोका लेकिन उसने मुझे कानवेंट भेजी सबने उसको रोका उसने मुझे पढ़ने कानवेंट भेजी पैरेंट्स मिटिंग में उसको तो कुछ समझ ही नहीं आता था उसकी ओच्छी हरकत से मेरा सिर नीचे जुक जाता था वह मुझे को पुलिस दरोगा डियम और कलेक्टर कहती थी पर बाकी बच्चों के ममी जैसी ना क्यों वो रहती थी कुछ बात तो थी उस अनपढ़ में मैं उसके बिना यधूरा था ये सब सपने तो उसके थे जिनको मैंने किया पुरा था वह सब से बड़ी घमंडी आरत कहां गई दुनिया की वह गंदी आरत कहां गई मेरे प्यारी में अंधी आरत कहां गई हो हो दुनिया की वह गंदी आरत कहां गई मेरे प्यारी में अंधी आरत कहां गई झारत कहां जा시 झारत कहींघए रील